गुरु जी को डोड़ने के लिए जिस्समें चले हैं तो बशिट जी ने कहा बड़े निमेत्र भाव से जाना संतों के पास में साधान न चले जाना नहीं साप मिलाएगा भस मह दाओगे संत मिलाने कूँ जाईयो तदि माया अभिमान जोजयो पग आगे धरू कोटिन यग समान जोजयो पग आगे धरू कोटिन यग समान महराज सुमंत जी चल दिये रथ ले करके और जब रथ ले के चले तो एक बन दो बन चार बन घूमते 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 महराज सुमंत जी कहा पहुँचे बोले किस कंदाय को नगरी है जिसमें सुमंत जी जाते चादे हैं मंती हाद लिये संतों से पता पूँछते आगे जायरे महराजी संत महत्मन्त से रास्ता पूछते हुए कोई सिंगी निसी को पता नहीं बताई रहो किसी को पता ही नहीं है लेकिन एक जरजर बूरा महत्मा बैठा सुमन्त जी आएकर के चणों में जुग गए महत्मा ने पूछा क्यूं क्या बात है बेठा तो आज सुमन्त ने हाद जोड़े महराज मैं अयोध्या पती महराज दस्त का मंत्री है क्यूं आए हो तो आज सुमन्त जी ने हाद जोड़े बाबाजी करी जो रुपिने तब बोलू धे बाबा जी मों को पहाद सुनू गुरु वरे पशीषिने ओ भाबा जंकर में मों इपठायो है बाबा का महराजी मुझे गुरु जी ने भेजा है क्यों तो जवाब दिया मुझे का चले जाओ सीदे लभेर बन में महराजी लभेर बन में तपश्चा कर रहे हैं लेकिन बेटा बहुत हिसाब से जाना क्यों चौबीस घंटे में एक बार गुफा से बाहर निकलते हैं और मालुम क्या करनी भोजन करनी भोजन किसी का कर रहे हैं महराजी लभेरे की छाल को चाट करके पुने वापश ले आते हैं सुमंत बोले ठीक है सुमंत जाकर के लभेर बन में विस्समें पहुँचे हैं तो एक एक बन में एक एक ब्रक्ष को देख रहे हैं किसकी छाल को चाट रहे हैं एक पेंड मिला सुमंत जी दूर जाकर के बैट गे पूरी रात दिन तजर किया अब निकलते होंगे अब निकलेंगे अब निकलेंगे सबेरा हो गया राजन सबेरे आद अब धूर चतिल फककर की रूप में महराजी निकले और आकर के उस पेंट की छाल में जबान लगा करके चाटना सुर कर दिया चाटनी के बाद में पुनिब अब पर चले गएं सुमंतनी कुछ नहीं कहा अपने हाँ एक बहुत पुरानी मिठाई चलती है रसगुला महराजी सुमंत जी के पास में रसगुले हैं और जाकर के समय जान चुके हैं कि सुबे साथ बज़े निकलते हैं छे बज़े जाकर के रसगुले का लेपन कर दिया सुमंत जी ने आज महराजी जिस समय अपनी जबान को लगाया रस दूसरा निकला बाबा जी ने उपर से नीचे तक देखा कुछ नहीं चारो तरह नजर घुमाई कुछ नहीं चाट करके बापस ले गए सुमंत ने पंदा दिन लगादार उसमें लेपन करते रहे महराज अब तो अन्न के आधी बन गए आज सुमंत जी जा करके जब पहुँचे चणों में नत्मस्तक हुए बाबा जी कौनो बेटा तो जबादिया मैं अयोध्यापति बहराद नस्चत का मंत्री सुमंत हूँ किसलिए यहाँ आए हो महराज जी इस पेड़ में तुम क्या खाते हो खाल चाटता हूँ महराज इसके फल खाये हो नहीं नहीं लभेरे में फल छोटा सा होता मैंने कभी निकाया का अरे मैं तुम्हें खिलाओं इसका फल आज सुमंत ने एक रस्गुल्ला निकाला बाबा जी के हांग पे रखा बाबा जी ने जिस सिखाया बाबा जी का दिमाग चक्कर काट गया अभी मैं जब चांट रहा था इसका ही मतलब ये मिलते कहां है तो जवादिया महराज ये फल अयोध्या में प्राप्त होते हैं आप मेरे रत पर बैठ करके चलिएगा आज बाबा जी ने ध्यान धर के देखा मुश्कर आए अरे दुस्टे मुझे वसिष्ट में बुलाया और आप रत पर बैठ करके जीस्समें चले तो आयोध्या में प्यारी सुझनों आए है अरे संतों का जुन्ड साथ लेकर मुनिकी अकवानी आए संतों का जुन्ड साथ लेकर मुनिकी अकवानी आए तरनों में जीस्ट युका करिके लाजानी आदिक इछलायों है जबादिया संतों के चलों में संतों ने जाकर महराजी को पराम किया और तसरतु शर्श्टांग पराम कर रहे हैं हमारे भाया लोग पेछे बैठें सभी एमें बीए बीएट बीएससी करें ना इसमें बहुत तेसे लड़के बैठें अच्छा ये बताओ, सस्टांग पढ़ाम किसे कहते हैं, जिसे मालूम हो ज़रा उपर से यहां तुटाएं नहीं नहीं हम आप लोग को से नहीं पूछ रहे हैं, बच्चों से पूछ रहे हैं, जो M.A.B.A.B.S.C. कियो ही है इंटर वाले बैठे हैं, बता बताओ, सस्टांग पढ़ाम किसे कहते हैं, नहीं पता है क्यों? क्यों? क्यों नहीं पता है? इसलिए नहीं पता है, कि इसच्छा मिली नहीं है कि मिली, नहीं मिली, कमी किस की, आपकी, मैंने कल परसों बताया था प्यारे सद्नू, भागवत में एक बड़ा सुन्दर इसलुक आया, ब्रद्दो पेशनुम चत्वार वर्धंते, आयू विद्या यसो बलब, जो कोई बालक, अपने से बड़े का सम्मान करता है, चरन इस प बल और बुद्धी, लेकिन आज कोई लाला नहीं चाहता, आज सारे लाला साप के भागी बनते हैं, महराजी दूसरा काला, इनको ये पता नहीं कि मेरी माताएं कितनी है, है किसी को पता तुमाई कितनी अम्मा है, नहीं पता है, पढ़ाया नहीं गया, महराजी, इसकूल मे जब हम पढ़ते थे तो हमारे स्कुल में हमारे गुरु जी पढ़ाया करते थे और आज इनके स्कुल में सरजी पढ़ाते हैं गुरु जी नहीं पढ़ाते हैं सरजी पढ़ाते हैं गुरु जी नहीं पढ़ाते तो सरजी जी को कुछ पता ही नहीं तो इनको क्या बताएंगे महराजी माता हैं तीन है जिस माता ने हमें अपनी नौ माश गर्भ में रखा प्यारे सदिनों उस माता का ये अपमान करते हैं ऐसे कुत्ते रौरो नरक को जाते हैं प्यारे सदिनों सच करुआ होता है जो लिखा है वो बता रहा हूँ ऐसे कुत्ते रौरो नरक को जाते हैं और 80% हमारे जो ब्यद्यार्थी जीवन में हैं माताओं का अपमान करते हैं दूसरी माता प्रत्वी पत्नी किसकी? आप कहते हैं भगवान के मैंने दर्शन नहीं किये मैं कहता हूँ उसकी पत्नी की गोदी में तुम नित्प्रत खोईलते हो लेकि तुमने कभी आप भर करके देखा नहीं बेदब्याशी ने भागवत में लिखा है ये दूसरी मैया कौन? समूत्र वशने देवी परवत इस्तन मंडले विश्न पत्नी नमाश्यतो पामपादस्व जहमाश्यत्व कहा महराजी तीसरी दूसरी मैं प्रत्वी है कहा जो प्रभू विश्नु भगवान की पत्नी समूत्र वशने देवी परवत इस्तन मंडले विश्न पत्नी नमस्तु भ्यमपादस्व जमच्च में ये इस लोग अगर इन लिर्कन से पूछो तो किसी को नहीं पता सुबह उठकर अगर प्राता काल इस लोग को पढ़ा करके प्रत्वी मैया के पैर चुह लो तो जीवन में एक्सिडेंट हो जाए तो मैं मूह नहीं दिखाने आओंगा ये बादा है मेरा ये इस लोग पर करके मैया पत्री के च्छाती पर जवलात रखते हो तो तो तुम्हें लज़न ही आती क्योंकि ये मा है अरे एक मैया ने तुझे जनम दिया जिसने केवल तीन साल तक दूद पिलाया आज की माताएं तो दूई दिन लो नहीं पिलाती तीन साल तक पिलाया और उसके बाद में गाल पर तमाचा दिया बड़े हो गए हो अब तुम दूद दियोगे